ये जो जीवन कथा है, ये कोई साधारण लौकिक जीवन नहीं है। देखने में लगता है लौकिक, लेकिन नहीं, ये अलौकिक है। ये गुणातीत है, इंद्रियातीत है, लोकातीत है, मायातीत है। लेकिन फिर भी भगवान जब नरलीला करने के लिए जब आविर्भूत होते हैं, नरतनु धारण करके, तो अपने पार्षदों को भी ले आते हैं उनकी लीला परिपूर्णता के लिए। भगवान उस लीला में समस्त भक्तों को भी ले आते हैं अपनी नित्य लीला से, समस्त पार्षदों के साथ लेकर के भगवान आते हैं, जुग जुग में आते हैं। इस कलियुग में भी भगवान आए हैं, कलियुग पावन अवतार श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु। जो वस्तु कोई युग में कोई भगवत स्वरूप जो वस्तु प्रदान नहीं किए हैं, इस कलियुग विशेष अवतार भगवान के जो वो वस्तु प्रदान करने के लिए आए हैं। अनर्पित चरिंग चिरात करुणावतीर्ण कलौ समर्पयत उन्नत उज्ज्वल रसांश भक्ति श्रियाम। उन्नत उज्ज्वल रस, भगवान तो रस स्वरूप, भगवान स्वरूपति रस स्वरूप है। रस वैश, वो पुरुष रस स्वरूप है। लेकिन रस के जो चरम निर्यास, जैसे गन्ना है, गन्ना का रस रस है, लेकिन रस को जब जलाया जाता है तो उससे गुड़ होता है, गुड़ से जला करके और उससे मिश्री बनता है, फिर उससे भी और जला करके सीता मिश्री बनती है। तो इस तरह से वो भगवान के जो आनंद लीला रस, उस लीला रस की जो चरम निर्यास है वो है निवृत निकुंज में राधा कृष्ण जुगल विलास माधुरिमा, जहाँ राधा कृष्ण दोनों निवृत निकुंज में विलसित अवस्था में जो प्रेम रस आस्वादन करते हैं, वो रस साधारण जीवों के लिए असंभव बात है वो आस्वादन करना। और वो लौकिक नहीं है, वो अलौकिक है, वो दिव्याति दिव्य है, वो इंद्रियातीत है, गुणातीत है। क्योंकि ये जो मिलन माधुरिमा है, राधा कृष्ण जो मिलन है, ये शरीर धर्मी नहीं है। शरीर धर्मी मनुष्य भी मिलन धर्मी प्रक्रिया देखने में आता है, लेकिन यह है शरीर से संबंधित है। शरीर अलग, आत्मा अलग। इसलिए साधारण मनुष्य जो सांसारिक जो मिलन धर्मी प्रक्रिया है वह है लौकिक और वह है माया, आत्मा से उसका कोई संबंध नहीं है। लेकिन वहाँ जो राधा कृष्ण जुगल विलास मधुरिमा, वहाँ हमारे जैसे शरीर अलग है और आत्मा अलग है। आत्मा चेतन है, शरीर जड़ है। चेतन आत्मा मातृजठर में प्रवेश करके बीज रूप में माँ के शरीर के द्वारा शरीर से जो रस निष्कासित तो होता है, वो जाकर के वो शरीर से गठन प्रक्रिया, वो छोटा सा एक जीव चैतन्य सत्ता उसका शरीर बनता है। ये शरीर का देन है माँ का। हमारे जो शरीर है ये माँ का देन है, और चेतन जो आत्मा है वो पिता का देन है। हाँ। तो ये दोनों अलग चीज है। शरीर जड़ है, आत्मा चेतन है। जीव शरीर में तदात्मता के कारण, शरीर में आत्मबुद्धि के कारण शरीर मैं हूं, ये भ्रम के कारण जीव संसार चक्र में अनादिकाल से भ्रमित होकर घूम रहा है। स्वरूप विस्मृत होकर के जो मैं इंद्रियातीत, गुणातीत, लोकातीत, मैं शरीर नहीं हूं, शरीर संबंधी वस्तु मेरा नहीं है, मैं इससे अतीत हूं, ये भुला दिया माया ने। शरीर में तदात्मता के कारण शरीर में उसका आत्मबुद्धि हो गई, शरीर मैं हूं, जिस कारण शरीर के शरीर विषयक जो सुख दुख वो अपना सुख दुख मानना शुरू कर दिया। ठोकर लगता है शरीर में और वो कष्ट पाता है जीवात्मा। अच्छा बोलिए, हमको चलते चलते रास्ते में ठोकर लग गया, ये ठोकर जो कष्ट पा रहा है, कष्ट किसने पाया, किसका कष्ट हो रहा है? ठोकर लगा तो शरीर में और उफ करके उठा। उफ, कौन ने उफ किया? शरीर है ना आत्मा है, वो कौन है जिसने कष्ट पाया? ठोकर लगा तो शरीर में, है ना, जड़, शरीर तो जड़ है, यहाँ ठोकर लगा और कष्ट पाया, कष्ट से है, वो कष्ट से उफ करके उठा। तो उफ किसने किया?
है ना? शरीर ना आत्मा? बोलिए। लगा तो शरीर में, तो कष्ट तो शरीर का होना चाहिए ना। तो उफ किया, वो तो शरीर तो जड़ है, ये तो मरने के बाद आत्मा जब चेतन जब शरीर छोड़ के निष्क्रांत हो जाता है तो शरीर निष्क्रिय हो जाता है, वो जड़ शरीर पड़ा रहता है, उसको जलाने से भी कोई अनुभव नहीं, वो जड़ है, स्वरूप तो स्वभावतः वो जड़ है। आत्मा रहने के कारण शरीर चलमान है, लेकिन शरीर है जड़, इसमें आत्मा निवास कर रहा है, जिस कारण वो तदात्मा हेतु, आत्मा के तदात्मता हेतु वो शरीर का कष्ट वो अपना कष्ट मान लिया। हाँ। ठोकर लगा शरीर में, उफ किया, किसने किया? शरीर तो जड़ है, उसका तो लगता नहीं है। अगर उसको लगता है तो मरने का बाद क्यों नहीं लगता है? जब चेतन चला जाता है शरीर छोड़ के तो तो वो तो मृतक शरीर पड़ा रहता है, जलाने से भी कोई अनुभव नहीं। तो शरीर, उसका मतलब शरीर का लगता नहीं है। आप बोलो आत्मा का लगा, चोट लगा आत्मा का, ये भी सिद्ध नहीं होता है। क्यों? आत्मा तो शरीर है नहीं, वो तो शरीर से अतीत है, वो तो चेतन है, उसका तो शरीर ही है नहीं, शरीर से उसका मतलब ही है नहीं। शरीर से अतीत, इंद्रिय से अतीत, इंद्रियातीत, गुणातीत, लोकातीत, मायातीत, है ओ अनुभव वेद्य, वो तो चेतन सत्ता है, तो उसको कष्ट होने का कारण तो है ही नहीं। क्यों? तो शरीर तो है नहीं, वो शरीर से अतीत है और उसका शरीर है नहीं, वो अशरीरी है, वो चेतन है, वो अनुभव वेद्य है, अनुभव है ना। तो उफ किसने किया, कष्ट किसका हुआ? है? ये अहंकार तत्व कौन है? हाँ हाँ हाँ, ये बाबा ठीक बोला है। अब ये चेतन, जैसे हम सो जाते हैं, सो करके स्वप्न देखते हैं, स्वप्न में एक शरीर कल्पना करते हैं, संसार कल्पना करते हैं, कल्पना करके वो काल्पनिक शरीर को और वो संसार, काल्पनिक संसार को हम सत्य आरोप कर लेते हैं।
आरोप करके काल्पनिक शरीर के द्वारा काल्पनिक संसार को भोगते हैं और उसमें जो विकार सुख दुख जो भी होता है, एकमात्र आरोप के कारण सोया हुआ जीवात्मा, हम तो सो रहे हैं, हम कष्ट पाते हैं, सुख दुख जो भी है, स्वप्न अवस्था पे जो अवस्था है, स्वप्न अवस्था के जो सुख दुख जो भी काल्पनिक है, उसको हमको भोगना पड़ता है। ऐसे ही जागृत अवस्था में भी वो आत्मा शरीर में तदात्मता के कारण आरोप प्रत्यारोप मात्र, वो शरीर को मान लिया मैं हूँ, वो स्वप्नवत, वो शरीर को अपना मान करके अहंकार के द्वारा ये शरीर के माध्यम से शरीर संबंधी विषय वस्तु पदार्थ में ये भोक्ता मान करके भोग रहा है। वास्तव में ना भोगता है ना करता है। प्रकृति क्रियमाणानि गुण कर्माणि सर्वस्व अहंकार विमूढ़ात्मा कर्ता अहम इति मन्यते। प्रकृति प्रकृति कर्म करती है, गुण के द्वारा प्रभावित तो होकर प्रकृति के द्वारा कर्म संपादित तो होता है। अहंकार विमूढ़ात्मा कर्ता अहम इति मन्यते, और अहंकार के कारण वो जीवात्मा वो समझता है मैं करता हूँ, लेकिन मैं करता भी नहीं, मैं भोगता भी नहीं हूँ। बोलो भोग भोक्तृत्व देखने में आता है, भोक्तृत्व देखने में आता है, इसका कारण है कर्तृत्व अभिमान के कारण। कर्ता अहम, इसलिए वो कर्म का शुभाशुभ वो भोक्ता भी वो बन जाता है खुद, लेकिन भोक्ता भी नहीं है। यह है माया। जब तक शरीर में आत्मबुद्धि, शरीर मैं हूँ, ऐसे बुद्धि लेकर जब तक संसार चक्र में देहदैहिक वस्तु पदार्थ में आसक्त होकर के संसार चक्र में भ्रमित होगा, तब तक जाकर के देहात्म विषयक जो सुख दुख उसको भोगना पड़ेगा, चाहे मिथ्या है चाहे कुछ भी है, मिथ्या होने से भी उसको भोगना पड़ेगा। जैसे स्वप्न अवस्था में हमको सुख दुख भोगना पड़ता है, स्वप्न अवस्था में ना शरीर है ना संसार है, फिर भी हमको भोगना पड़ता है, उसमें सुख दुख सभी भोगना पड़ता है, आरोप प्रत्यारोप मात्र। स्वप्न अवस्था में शरीर को मैंने सत्य मान लिया, शरीर संबंधी संसार को, काल्पनिक संसार को सत्य मान लिया, जिस कारण जब तक हम सोए हुए रहते हैं तब तक हमको वो भोगना पड़ेगा। मिथ्या है, ना वह शरीर है ना संसार है, फिर भी उसको भोगना पड़ेगा। क्यों? सोया हुआ है ना, वो प्रकृतिस्थ नहीं है, स्वाभाविक नहीं है, वो सोया हुआ है, इसलिए उसको भोगना पड़ेगा, मिथ्या होने से भी भोगना पड़ेगा। ऐसे ही शरीर में आत्मबुद्धि के कारण, शरीर मैं नहीं, फिर भी शरीर में आत्मबुद्धि के कारण शरीर के सुख दुख हमको भोगना पड़ेगा। इसमें तदात्मता हेतु शरीर मैं हूँ, इस भ्रम के कारण शरीर संबंधी सुख दुख हमको भोगना पड़ेगा जब तक शरीर में हमारे आत्मबुद्धि है। सीधा बात है।
है मिथ्या, लेकिन भोगना पड़ेगा। करता नहीं हो, लेकिन ना कर्तृत्वपन और कर्तृत्व अभिमान के कारण तुमको भोगना पड़ेगा। इसलिए गीता में कहते हैं जस्य नाहंकृत भाव बुद्धिर्जस्य न लिप्यते होत्तपि लोकन न हंति न निबद्धते। जस्य न अहंकृत भाव, जिसका मैं करता हूं ऐसा भाव जिसका है ही नहीं, मैंने मैं करता नहीं हूं, तो करता कौन है? कर्ता प्रभु है। कर्ता प्रभु है। बुद्धिर्जस्य न लिप्यते, ये बुद्धि हमारे कर्म में लिप्त तो नहीं होता है। ऐसे व्यक्ति अगर हत्या भी सही मन लोकन, समस्त लोग हत्या करने से भी न हंती न निबद्धते, न किसी को हत्या करता है न बंधन दशा प्राप्त होता है। इसका कारण ही है अहंकार, कर्ता अहम। जब तक अहंकार है, जड़ी अहंकार, तब तक जा करके उसको कर्म का सुबह सुबह फल भोगना पड़ेगा। ये खेल है। आप कह रहे हैं हम चित विषयक, जो वहां जो राधा कृष्ण जुगल विलास माधुरिमा, वहां ये शरीर और आत्मा का खेल नहीं है। वहां जो मिलन धर्मी प्रक्रिया राधा कृष्ण जुगल माधुरिमा, जो निभृत निकुंज में राधा कृष्ण जुगल विलसित तो अवस्था में जो प्रेम रस आस्वादन कर रहे हैं, वो ऐसे शरीर धर्मी मनुष्य जैसे ये मिलन धर्मी प्रक्रिया नहीं, भूल हो जाएगा। वो अलग चीज है, वो चीज ही अलग है। क्यों? मिलन धर्मी प्रक्रिया, ये शरीर धर्मी मनुष्य जो है, ये शरीर से संबंध हेतु, आत्मा अलग शरीर अलग, और मिलन धर्मी प्रक्रिया शरीर संबंधी, आत्म संबंधी नहीं। लेकिन वहां शरीर आत्मा एक ही है। हमारे एक जड़ है, चेतन है, एक अपरा प्रकृति एक परा प्रकृति। अपरा प्रकृति शरीर, परा प्रकृति आत्मा, जीव चैतन्य सत्ता, दोनों मिलकर के जीवात्मा। अपरयमितस्तन्यं प्रकृतिं विद्धि मे परम जीवभूतं महाबाहो जयदंग धार्यते जगत। एक परा प्रकृति एक अपरा प्रकृति। अपरा प्रकृति शरीर माँ का देन, परा प्रकृति जीव चैतन्य सत्ता पिता का देन, दोनों मिलकर के ये शरीर बन गया है। तदात्म होकर के जीवात्मा बन गया। इसको कहते हैं जीवात्मा, जीव रूपी आत्मा, दोनों अलग। एक अपरा प्रकृति जड़ है और चेतन है, वो शरीर नहीं, उस शरीर से अतीत है।
अपरा प्रकृति जड़ है, नाम रूपात्मक, और चेतन जो आत्मा है वो नाम रूप रहित है। दोनों का एक मिलन जो है जीव चैतन्य सत्ता। शरीर में तदात्मता हेतु शरीर विषय सुख दुख को अपने को कर्तृत्व अभिमान के कारण, वो भोक्ता मानने के कारण वो भोग रहा है। वास्तव में वो इससे अलग है। लेकिन ये यहाँ जो हम लोग राधा कृष्ण जुगल माधुरिमा, जुगल प्रेम विलास माधुरिमा जो है, वो अगर हम कंपेयर करेंगे नरलीला जैसे, ऐसा नहीं है, क्योंकि वो अलग चीज है। वो शरीर और आत्मा अलग नहीं है, हैं, वो मिलन अलग चीज है, संपूर्ण अलग चीज है। सिर्फ प्राकृत साम्य के कारण एक उदाहरण दिया जाता है, प्राकृतिक साम्य के कारण, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं है। वो वो अलौकिक दिव्याति दिव्य, वो इंद्रियातीत, गुणातीत, लोकातीत, मायातीत, वो अनुभव वेद्य, कृपा साध्य, वह दिव्य है, आनंदमय है। और भौम जो मिलन ध्वनि प्रक्रिया, ये अंधकार है, वो रोशनी है, ये अंधकार है, ये माया है, वो मायातीत है, ये बंधन है, वो मुक्ति है। ये स्वरूप विस्मृति है, वो स्वरूप स्थिति है, वो चिदानंदमय है और ये जड़ प्रकृतिमय है, ये प्रकृति से संबंधित है, वो इंद्रियातीत गुणातीत प्रकृति के अतीत है वो। वो है मुक्ति, यह है बंधन। तो दोनों संपूर्ण विपरीत धर्मी, इसके साथ वो वो स्थिति जो है उसका तुलना होना संभव नहीं है, तुलना होती नहीं है। फिर भी प्राकृतिक साम्य के कारण एक दृष्टांत तो देते ऐसे। तो वो वस्तु, वो दिव्य वस्तु, जो वस्तु चिंतन करने से ही ये संसार चक्र से मुक्त होने के लिए उसको मार्ग मिल जाता है। ए मायामाल कलुषित तो अंतःकरण वृत्ति जो है ये परिशुद्ध होकर के निर्मल हो जाता है और वो प्रेम रस आस्वादन योग्यता प्राप्त करके वो धन्याति धन्य कृतकृत्य हो जाता है। वो लीला रस, लीला चिंतन करके, वो लीला ये भौम विषय वस्तु नहीं है, है, है ना। वो वस्तु महाप्रभु कृपा करके देने के लिए आए हैं इस कलयुग में। अनर्पित चरिंग चिरात करुणा अवतीर्ण कलु समर्पित उन्नत उज्जवल रस। है, वो वो लीला नहीं है, है। इसलिए श्रीमद् भागवत में गोपाल चंपू में हाँ, गोपाल चंपू में जीव गोस्वामी पाद निषेध किए हैं, बोले ये जो लीला रस ये प्राकृत बहिर्मुख लोगों के सामने ये वर्णन करना निषिद्ध है, निषेध किए हैं। ये ये व्याख्या भी करना नहीं निषिद्ध है, बोले समझ नहीं पाएगा ये। वो प्राकृत साम्य प्राकृत बुद्धि लेकर के प्राकृत विषय चिंतन करना शुरू कर देगा। आजकल जैसे राधा कृष्ण लीला सब गाना प्राकृत गाना शुरू कर दिया है ना, ऐसा थोड़ी है, बड़ा अन्याय है। मूर्ख मायाबद्ध जीव कृष्ण लीला को एक प्राकृत एक मजाक उड़ा रहे हैं। वास्तव में ऐसा नहीं है, वो दिव्य है, वो अलौकिक है, वो मायातीत है, इंद्रियातीत है, गुणातीत है, वो अनुभव वेद्य कृपा साध्य, जिन पर प्रभु कृपा करते हैं, जिन पर राधा रानी कृपा करते हैं, वही जाकर के वो लीला रस किंचित आस्वादन करने में समर्थ हो सकते हैं। जब तक शरीर में आत्मबुद्धि शरीर मैं हूँ, तब तक जाकर के वहां थोड़ी वो लीला किंचित आस्वादन संभव। इसलिए हमारे महाप्रभु ने कृपा करके क्या दिए है ना, वो मंजरी स्वरूप उपासना पद्धति, मंजरी स्वरूप, जो देखो तुम ऐसे चिंतन करो जो मैं शरीर नहीं, शरीर संबंधी वस्तु मेरा नहीं, देखो मैं राधा रानी की हूँ, राधा रानी मेरी है, मेरा उम्र इतने, मेरे रूप वर्ण वस्त्र अलंकार सेवा कुंज स्थिति स्वभाव इत्यादि गुरुदेव प्रदान किए हैं। ऐसे चिंतन करना चाहिए, स्वरूप चिंतन, जो ये शरीर मैं नहीं, शरीर संबंधी वस्तु मेरा नहीं, तो मैं कौन हूँ? ना मैं राधा रानी की हूँ, राधा रानी मेरी है। तुम्हारे स्वरूप क्या है? ना हमारे ना ऐसे एक मंजरी है, ऐसे नाम रूप वर्ण वस्त्र स्वभाव सेवा कुंज स्थिति ये गुरुदेव प्रदान करते हैं। तो गुरुदेव के मुख निश्रित वो उपदेश श्रवण करके तदनुसार साधन करते करते साधक ये शरीर से अतीत होकर के वो उस स्वरूप प्राप्त करके कृतकृत्य हो जाते हैं। यह है प्रक्रिया। और ये प्रक्रिया हमारे महाप्रभु कृपा करके साधक के लिए, साधारण मनुष्य के लिए ये सरल सहज उपासना प्रदान किए हैं। ये मंजरी भाव उपासना पद्धति भावोल्लास रति, इसको कहते हैं भावोल्लास रति। राधा रानी के भाव से उल्लसित जो रति है इसको कहते हैं भावोल्लास रति। यह है हमारे साधना का प्राण केंद्र। हमारे जो महाप्रभु के जो अवदान है, समर्पित उन्नत उज्ज्वल रस ये।
तो हम लोग आलोचना कर रहे हैं अभी नित्यानंद प्रभु के संबंध में। जब महाप्रभु संन्यास लेकर के चले गए हैं नीलाचल में, नीलाचल में जा कर के नित्यानंद प्रभु को हस्त धारण करके कह रहे हैं, श्रीपाद, हमारे द्वारा सब कर्म जो संपादित होना संभव हुआ नहीं, वो कर्म तुमको संपादन करना है। तुमको जाना है, जा करके तुमको गृहस्थ आश्रम रचना करके तुमको ये प्रेम धर्म निर्विशेष प्रचार करना है। हम तो संन्यास लेके चले आए हैं श्रीपाद, और बाकी जो रह गया बहुत सारे जीव हैं जहां हमने ये प्रचार कर नहीं पाए, हम कृपा कर नहीं पाए, वहां तुमको घर घर जा करके तुमको ये प्रेम, ये इसको तुमको वितरण करना है, सबको प्रदान करना है, निर्विशेष, जाति धर्म वर्ण निर्विशेष। ये तो हम लोग आस्वादन किए हैं। तो उनके कथा अनुसार नित्यानंद प्रभु आ गए हैं बंगाल में। अभी परिवर्तन लाए हैं अनेक। हैं। अभी वो संन्यास वेश नहीं है, अभी नित्यानंद प्रभु अलंकार, हीरा मोती नाना प्रकार हीरा मोती से अलंकृत, इस तरह से अलंकार से सज्जित होकर के ऐसे रहते हैं। जिस चारों ओर हाथ दस अंगुली है ना, दस अंगुली में हीरा के अंगूठी है, पाम में चांदी के सुंदर नुपुर है, गले में सब हीरा मोती के हार एकदम भरा हुआ है, खचाखच एकदम सजा हुआ है गले में, इतना सुंदर, माने इतनी कीमती कीमती सब मुनि मुक्ता से बनी हुई सब हार ऐसे धारण किए हैं नित्यानंद प्रभु। नील वसन परिहित नित्यानंद प्रभु चल रहे हैं। चलते चलते अद्वैत भवन आए हैं। अद्वैत प्रभु से जब मिले हैं, अद्वैत प्रभु नित्यानंद प्रभु को बक्ष बक्ष में धारण करके खूब रोदन किए, खूब रोए हैं। फिर बोलते हैं जे श्रीपाद आप यहाँ हमको छोड़ के आप मत जाओ कहीं, आप यहीं रहो। तो कुछ दिन रहे उनके मनोरंजन के लिए नित्यानंद प्रभु तो कुछ दिन रहे, रह करके फिर बोलते हैं जो हमको तो जाना है, हम शची माता को हम वचन दे के आए हैं, उनके सान्निध्य में हम कुछ दिन रहेंगे। तो अद्वैत प्रभु फिर ठीक है, उनके इच्छा जान करके उनको विदाई कर दिए हैं। अद्वैत प्रभु से मिल करके अपने भक्त मंडली लेकर के आए हैं नवद्वीप में। नवद्वीप में आ करके शची माता के सान्निध्य में आ करके फिर बड़े प्रसन्न हो गए हैं। शची माता को दंडवत किए। शची माता नित्यानंद प्रभु को गोदी में सुला करके मस्तक में हस्त प्रसारण कर रहे हैं और रो रहे हैं, रो रो के कहते हैं, निताई निताई, निमाई तो हमको छोड़ के चला गया, निताई तू हमको छोड़ के नहीं जाना बेटा, बेटा तो मेरी बात मान जा, तू हमको छोड़ के कहीं नहीं जाना, वचन दे बेटा, तू हमको छोड़ के जाना नहीं। तो नित्यानंद प्रभु भी माँ की गोदी में सो गए, छोटे बच्चा जैसे रो रहे हैं, मातृस्नेह पा करके नित्यानंद प्रभु भी रो रहे हैं। जे शची माता जैसे जगत जननी, जगत जननी के क्रोड़ में सो करके बच्चा जैसे रो रहे हैं। स्नेह ममता सभी चाहते हैं, भगवान भी ये स्नेह ममता में भूल जाते हैं, भगवान भी भूल जाते हैं, अपने भगवत्ता भूल जाते हैं भगवान। स्नेह ममता प्रेम ऐसी चीज है, यहाँ भगवान तक भूल जाते हैं अपने भगवत्ता। नहीं तो पूर्ण ब्रह्म सनातन भगवान कृष्ण देखो शची माता का अंचल पकड़ के माँ खाने दो, माँ माँ भूख लगी है, माँ खाने दो, खाने दो, अश्रुधारा बह रही है कृष्ण के नेत्र से अश्रुधारा। तो ये क्या नाटक है? नाटक नहीं है, ये लीला, ये बाल लीला प्रकटन कर रहे हैं। बाल लीला आस्वादन करने के लिए जोगमाया को आश्रय करके महाप्रभु ये बाल लीला प्रकटन करते हैं। इसीलिए विष्णु प्रकार विष्णु पुराण में कहते हैं, जस्य पदनख ज्योत्स्ना परं ब्रह्मति शब्दितां सएव वृंदावन भुविहारी नंदन नंदन। बोलते हैं जिनके चरण कमल के नख किरण जो है, यश पद नख ज्योत्स्ना परं ब्रह्मति शब्दितंग, जिनके चरण कमल के जो नख किरण छटा उसको परब्रह्म कहते हैं। जिनके चरण चरण के नख किरण छटा उसको परब्रह्म कहते हैं। सएव वृंदावन भुवि हरि नंदन नंदन, वही अभी नंद आंगन में खेल रहा है, नंद नंदन रूप में कृष्ण, वो पूर्ण ब्रह्म सनातन। तो भगवान भी प्रेम के भूखे हैं, है ना, वहाँ भूल जाते हैं। प्रेम एक ऐसी चीज है, प्रेम दुनिया भूल जाती है प्रेम में। अगर सच्चा प्रेम होता है तो ये प्रेम जगत भूल जाता है, भगवान तक भूल जाते हैं अपने भगवत्ता। अहं भक्त पराधीनो अस्वतंत्र दीजो। भगवान कहते हैं हम भक्त के अधीन है, भक्त प्रेम में हमको इस तरह से फंसा लेते हैं जो हम भगवत तक भूल जाते हैं, हम भूल जाते हैं हम भगवान। तो भगवान कहते हैं हम भक्त को अनुगमन करते हैं, अनुब्रजम्य हम रेणु भी, मैं भक्त के पीछे पीछे अनुगमन करता हूँ और उनके चरण रेणु लेकर के मैं अपने अंगन में अंग में लेपन करता हूँ।
हैं? तो प्रेम ऐसी चीज है, यहाँ भगवान तक भगवत्ता भूल जाते हैं, ये प्रेम है। इसलिए भगवान श्रीमद् भागवत में कहते हैं, अस्ति बमंग भगवान मुकुंद मुक्ति ददाति करिचित स्म न भक्ति योगं। भगवान मुकुंद मुक्ति दे देते हैं, लेकिन स्म न भक्ति योग, ये भक्ति योग, ये भक्ति योग, ये शुद्धा भक्ति योग, ये देते नहीं। देते हैं माने देते नहीं, माने इतना सहज देते नहीं। क्यों? भगवान कहते हैं मैं फंस जाता हूँ ये प्रेम से, ये प्रेम में मैं इस तरह से फंस जाता हूँ कि मैं भक्त के अधीन हो जाता हूँ। मेरा स्वतंत्रता, मैं जो भगवान हूँ, ईश्वर हूँ, कर्तुम अकर्तुम अन्यथा कर्तुम, मैं अपने भगवत्ता तक भूल जाता हूँ और भक्त के पीछे पीछे अनुगमन करता हूँ। भक्त जैसे नचाते हैं मैं ऐसे नाचता हूँ, भक्त जैसे खिलाते हैं मैं ऐसे खाता हूँ, भक्त के वश हो जाता हूँ मैं। तो इसीलिए मैं कहता हूँ ये कौन पराधीनता स्वीकार करना चाहता है। इसीलिए मैं तो भक्त के लिए कोई उपासना करते हैं तो मुक्ति तो दे देता हूँ, जाओ मुक्त हो जाओ, लेकिन स्मरणा भक्ति योग, ये प्रेम लक्षणा भक्ति योग, ये हम देते नहीं। क्यों? इसमें हम फंस जाते हैं, हम भूल जाते हैं हम भगवान हैं। हम भक्त के पीछे पीछे क्या करें, विवश होकर चलते हैं, भूल जाते हैं हम भगवान हैं, है ना। तो नित्यानंद प्रभु साक्षात बलराम है, संकर्षण, साक्षात मूल संकर्षण, शची माता के गोदी में सो करके और माता भी उनके मस्तक में हस्त प्रसारण कर रहे हैं, फेर रहे हैं, बेटा निताई, निताई बेटा, ये दुखिनी माता को छोड़ के बेटा कहीं मत जा बेटा, निमाई तो हमको छोड़ के चले गए, तू हमको छोड़ के मत जा बेटा, तू हमको छोड़ के मत जा। ऐसे रो रहे हैं शची माता। और शची माता को अश्रु देख करके निताई भी फुट फुट करके रो रहे हैं, माँ तुम मत रो मैया, मैया तुम मत रो मैया, हम तुमको ऐसे छोड़ के नहीं जाएंगे मैया, तुम मत रो मैया। तो सारा जीवन तो नहीं मैया, कुछ दिन तो मैं तुम्हारे सान्निध्य में रहूंगा मैया। ऐसा कह करके नित्यानंद प्रभु माँ को सांत्वना दे करके नवद्वीप में कुछ दिन रहे।
और खूब प्रेम धर्म प्रचार किए हैं चारों ओर। जिस तरह आप देखते हैं वही एकदम हरिनाम में एकदम प्रेम पुलकित होकर के उस कंप पुलक श्वेत वैवर्ण आदि अष्ट सात्विक विकार से विकारित तो हो रहे हैं। उनकी इतनी शक्ति प्रकाश करके इस तरह से सबके भीतर वो प्रेम प्रेम को इस तरह से संचार कर रहे हैं सबके भीतर। और वो गहना धारण किए हैं, बहुत सारे मणि मुक्ता हीरा मोती के नाना प्रकार कीमती कीमती गहना, दस अंगूठी में दस हीरा के अंगूठी, पाँव में अंगूठी, पाँव में नूपुर पहने हैं, हैं, हीरा मोती के नूपुर, गले में हार, हीरा मोती के हार, सब सब भक्त लोग दिए हैं। और वो तो स्वयं भगवान इच्छा मात्र ही आ जाता है। तो एक दिन हिरण्य पंडित नाम के एक भक्त धनाढ्य है, अवस्था संपन्न है, उनके घर में नित्यानंद प्रभु विराजमान है। कुछ दिन विराजमान है, वहां रह करके देखो सब बहुत सारे भक्त मंडली लेकर एक घर में रहना, गरीब घर में रहना तो मुश्किल है ना, तो तो दो दिन में ही तो उसका हालत खराब हो जाएगा। अगर मान लो दो चार सौ मूर्ति रोज रोज प्रसाद अगर पाता है तो फिर जा कर के कहाँ से संग्रह करेंगे सब, है ना। इसीलिए थोड़ा सा पैसा वाला संपन्न घर में जाना उचित है, क्योंकि उतना खर्चा को निर्वाह करेंगे। तो हिरण्य पंडित थोड़ा सा पैसा वाला धनाढ्य संभ्रांत परिवार के थे, तो वो आदर करके नित्यानंद प्रभु को बोले, प्रभु आप हमारे यहाँ निवास करो, यहाँ रह करके आप जो भी करना है करो। और हजारों भक्त आते हैं रोज, आते हैं, प्रसाद पाते हैं। जहाँ रहते हैं नित्यानंद प्रभु वहाँ तो मेला लगा ही रहता है, पंगत तो होता ही है दो पाँच सौ रोज रोज, तो खर्चा बहुत चाहिए ना, ऐसा थोड़ी होता है। तो वहाँ रहता था एक ब्राह्मण, लेकिन बड़ा दुष्ट, जगई मधाई जैसे ही एक बड़ा दुष्ट डकायत ब्राह्मण, लेकिन दुष्ट संग के कारण उसका बुद्धि भ्रष्ट हो गया और डकायत हो गया। नित्यानंद प्रभु के ये गहना, ये सब अलंकार ना करोड़ों रुपया का गहना, ये देख करके उसका एक टीम है, डकायतों का एक टीम है, मंडली है, सबको लेकर ठीक किए है कि भाई हिरण्य पंडित के घर में डाका डालो एक दिन, जब सोता रहेगा तो फिर भाई इतना एक बार में अगर दाव लग गया तो मान लो करोड़ों रुपया, हाँ, ऐसे चिंतन करके सब ठीक कर लिया। जब पता लगाओ जो कितने बजे जगते हैं कब सोते हैं, ये पता लगाओ। स्पाई भेज दिया और स्पाई भी एक भक्त मन करके तिलक फिलक धारण करके वो भी घुस गए उसके अंदर, जा करके देखते हैं। तो रात में भाई बारह एक बज जाता है, सब हरी कथा, फिर ऐसा करते करते वो तो देखते हैं भाई तो बड़ा मुश्किल है, तो चोरी डकैती करने के लिए सब सो जाएगा तब ना। तो एक दिन सोचे हैं बस ठीक है, जब सो जाएंगे तब जाके डाका डालेंगे। तो सब तैयार होके आ गए हैं। आ करके एक पेड़ के नीचे बैठा है रात दस बजे, जब बारह बजे तक सो जाएगा फिर हम लोग जाके डाका डालेंगे। तो इंतजार, उधर कीर्तन हो रहा है बारह बजे तक, साढ़े बारह बजे तक कीर्तन हो रहा है, और इधर निद्रा देवी ऐसे आक्रमण किया, वो लोग एकदम सात बजे तक सो गया पेड़ के नीचे, पेड़ के नीचे सो गया है। अरे ये तो दिन हो गया, दिन निकल गया, अरे आस्था हमारा तो काम तो बनी नहीं, चलो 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 काल आएंगे, काल काल आएंगे। फिर काल आया, आ करके सब सो गए हैं, अब कीर्तन फीर्तन है नहीं, रात एक बज रहा है, बोले भाई अब चलो डका डालेंगे। भाई जाके देखते हैं और दस पंद्रह हाथ लंबा ऊंचा ऊंचा ऐसे सब वैष्णव, ये हाथ में माला और एक हाथ में डंडा है, लेकर के हूँ हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम, वो चेहरा देख करके भाई वो एक डंडा लग जाएगा तो हमारा तो ये भवलीला समाप्त हो जाएगा। वो ऐसे कई मूर्ति ऐसे विशाल विशाल, दस पंद्रह हाथ ऊंचा ऊंचा विशाल चेहरा, तिलक ठिलक धारण किए हैं, हाथ में माला है और एक हाथ एक हाथ में डंडा है, मोटा डंडा लेकर के। जब भाई एक डंडा चाहिए बस समाप्त हो जाएगा, खेल खत्म हो जाएगा, भाई चलो यहाँ जमेगा नहीं। ये जो पहाड़ा दे रहे हैं, ये जब तक पहाड़ा देगा, अब खबर लोग ये पहाड़ा देना कब बंद करेगा, उस समय जाएंगे। ठीक है, दो चार दिन गया, वो लोग धंधा में है तो भाई तो, तो डाका तो डालना है, एक बार अगर काम बन गया तो करोड़ों रुपया, बस एक बार खाली चाहिए, ठीक से एक बार। फिर देखा जे ना भाई अब पहाड़ा ठाड़ा है नहीं, तो ठीक तैयार होकर आ गए, आज डाका डालेंगे। भाई उस दिन इतना आंधी तूफान माने वो लोग इधर रास्ता भूल करके कीचड़ में लोट-पोट खाता है, इधर गिरता है उधर गिरता है, कोई तो तालाब में गिरता है तो कोई कुआँ में गिरता है। भाई हालात बहुत खराब हो गया, ठंडी में ठठर रहा है, एकदम कांप रहा है, ऐसा करते करते रास्ता ही ढूंढ के मिल नहीं रहा है। माने कोई कहीं तो ऊपर से पेड़ के डाली टूट करके गिरा है किसी का मस्तक पे, माथा फूट गया, है, किसी का तो टांग टूट गया, ऐसे माने आधी में ऐसे दुर्दशा हो गया, दुर्दशा हो गया। कोई रकम प्रभात होते होते ही फिर जाके भाई ये तो बड़ा झमेला हो गया और दुर्दशा का अंत तो नहीं, कुछ तो मिला नहीं, डकैती तो दूर की बात है, हालत ही खराब हो गया, जान बच गया कोई रकम, हाँ, प्रकृति ने हमारे साथ नहीं दिया। ठीक है तो मलम पट्टी करके कुछ दिन बोले दो चार दिन विश्राम करना पड़ेगा, हाँ, दो चार दिन विश्राम करना पड़ेगा, नहीं तो ये काल जो इस तरह से पिटाई हुआ प्रकृति के द्वारा, प्रकृति इस तरह से पिटाई किए हैं, आप दो चार दिन रेस्ट लेना पड़ेगा। तो रेस्ट फेस्ट ले करके दो चार दिन पीछे शांत हो गए हैं। आप, आप थोड़ा ताज़ा हो करके भाई ठीक है आप चलो, आप चलो। फिर उस दिन आए भाई, भीतर घुसते ही अंधा हो गया, अंधा हो गया भाई, आप रास्ता दिखता नहीं, यहाँ ठोकर खाता है वहां ठोकर खाता है, आप किधर जाने, पूरब दिशा ना पश्चिम दिशा, भगवान जाने, कोई तो जंगल के अंदर घुस गया, कोई तो नाला के अंदर घुस गया, हाँ, कोई तो घर मकान तो कुछ ही दिख, अंधा, हाँ, अंधा होकर के आप कहाँ कहाँ कोई नाला में गिर के वहीं पर पड़ा है, अब कुछ दिखता नहीं है, माने दुर्दशा के कोई अंत नहीं, अंध हो गया। फिर दिन छुप, दिन जब प्रभात आ, हो गया तो सब हालत खराब हो गया। हाँ, किसी कोई चीज तो नाला में पड़ा हुआ है, हाँ, किसी ने तो इधर ठोकर खाया उधर ठोकर खाया, किसी का हाथ टूट गया, पाँव टूट गया, इस तरह से बड़ा दुर्दशा। भगवत कृपा से भाई दृष्टि तो आ गई, लेकिन रात भर अंधा होके इस तरह से दुर्दशा का कोई ठिकाना नहीं। तो अब चेतन हुआ भाई, हम लोग जिस दिन ये डकैती डालने के लिए कोशिश की उस दिन से दुर्दशा का कोई अंत तो नहीं। ये, ये इतना दिन हो गया, प्रतिदिन कोई ना कुछ, लेकिन कुछ ना कुछ ऐसे अलौकिक शक्ति देख रहे हैं, तो ये साधारण नहीं है। अगर इसके ऊपर फिर दोबारा और कोशिश करेंगे तो न जाने हमारे प्राण संकट हो जाएगा। तो क्या किया जाए, सब मिलजुल के भाई चलो उनके चरण में गिरो, क्षमा प्रार्थना करो।
उनकी कृपा बिना और कोई उपाय नहीं है। फिर जाके डकैत का सरदार आपने सब चेला चीटी लेकर के एकदम हाँ हाँ काऊ करते करते नित्यानंद प्रभु के चरण पकड़ के पूरे रोना पूरे रोना, प्रभु हम लोग बड़े दुष्ट हैं, बड़े दुष्ट हैं प्रभु, आपकी दया से जान बच गया प्रभु, कृपा करो, दया करो, हम लोग ऐसे दुष्ट हैं, स्वभाव में बड़े हीन स्वभाव हैं, हैं इत्यादि नाना प्रकार दैन्य ज्ञापन कर रहे हैं नित्यानंद प्रभु के चरण में, खूब रो रहे हैं। फिर नित्यानंद प्रभु समझाए, चिंता मत करो, जिस वस्तु के लिए तुम लोग इतना कष्ट उठा रहे हो, हैं, ये तुच्छ वस्तु है, लेकिन इससे भी उत्तम वस्तु है जो वस्तु पाने से मनुष्य का ये दुख चिरकाल के लिए निवृत्ति हो जाती है। भौतिक वस्तु प्राप्ति से आज तक मनुष्य जगत में ऐसा कोई मनुष्य नहीं है जो पूर्ण तृप्त हो गया है, जो ना हम पूर्ण तृप्त, हम पूर्ण तृप्त, ऐसा कोई मनुष्य है ही नहीं। विश्व में कितना पैसा वाला हो गया है, लेकिन कोई तृप्ति नहीं है, कोई तृप्ति नहीं। ए अंबानी कितना पैसा वाला है, मैं दुख की बात कहूँ, हम पहले, बहुत पहले रिलायंस मोबाइल व्यवहार करते थे। दुख की बात कहूँ थोड़ा सा, रिलायंस मोबाइल व्यवहार करते थे, तो पैसा भरते हैं, दो दिन भरते हैं, तीन दिन, दो एक सौ रुपया हवा, दो सौ रुपया हवा। कस्टमर केयर में कॉल करो तो, तो उल्टा पल्टा बोल करके हमको ही मूर्ख बना देते हैं। दुख के मारे मोबाइल को हम फेंक दिया, एकदम फेंक दिया नाला में, नंबर भी रखा नहीं है। देखो इतना पैसा वाला है फिर भी देखो चोरी चलता है, चोरी चलता है कस्टमर का पैसा। बहुत पहले का। फिर हम रिलायंस मोबाइल फिर जीवन भर के लिए एक मोबाइल को ही हमने फेंक दिया, इतना हमको कष्ट हुआ। तो बोलो इतना पैसा है फिर भी तृप्ति नहीं, फिर भी साला पब्लिक का पैसा जितना भी जैसे भी हो पैसा चाहिए, पैसा चाहिए, है ना। ये मैं अपनी बात कह रहा हूँ। तो कोई तृप्त नहीं होता है यहाँ, तृप्ति नहीं। तो कहते हैं हम तुमको ऐसे वस्तु देंगे जिससे तुम तृप्त हो जाओगे, जीवन में कभी तुम्हारे दुख नामक कोई वस्तु रहेगा ही नहीं। है।
ये परम धन एकमात्र हरिनाम, ये परम धन परम वस्तु। एक बार इस हरिनाम के सहारा किसी ने ले लिया, भगवत चरण में शरणागत होकर के एक बार जो नामाश्रय कर लिया, मान लो बस उसके दुख की पूर्ण निवृत्ति हो जाएगी। मैं तो ये गारंटी से कहता हूँ, फिर जाके भौतिक दुख कुछ रहेगा नहीं, रहता नहीं है, रह नहीं सकता है, हैं? लेकिन मनुष्य देखो फिर भी हैं, ना भौतिक वस्तु चाहिए, यही भौतिक वस्तु, रुपया चाहिए, पैसा चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए। तो नित्यानंद प्रभु कहते चिंता मत करो, तुम लोग स्नान करके आ जाना हमारे पास। स्नान करके आए, दूसरा दिन फिर जाके तिलक उलक करके फिर उनको हरिनाम प्रदान किए, जाओ तुम लोग भजन करो। फिर सब परम भक्त हो गए हैं, एकदम परम भक्त हो गए हैं सब, सब अपने दुष्टता परित्याग करके सत्संग, बिनु सत्संग न हरि कथा ते हो बिना मोह न भाग, मोह गए बिनु राम पद हो न दृढ़ अनुराग। सत्संग सत सान्निध्य, ये संसार मोह परित्याग ऐसा थोड़ी होता है, लेकिन सत्संग सत सान्निध्य महापुरुष के सान्निध्य से ये वस्तु प्राप्ति होती है। जो दुख, जो संसार विषयक दुख जो वो निवृत्ति हो जाती है, उसकी इच्छा ही समाप्त हो जाता है। इच्छा ही तो मूल वासना का जड़ तो एकमात्र इच्छा, ये इच्छा ही समाप्त हो जाता है, भौतिक इच्छा, जागतिक इच्छा। तो इस तरह से नित्यानंद प्रभु जितना बदमाश था सबको एकदम साधु बना दिए हैं, सब परमानंद में एकदम दिव्य हरिनाम करते हैं। इच्छा ही समाप्त हो जाए। जब मिले संतोष धन सब धन धूल समान, असंतोषी सदा दुखी, संतोषी सदा सुखी। संतोष चाहिए, संतोष। भौतिक इच्छा, हर प्रकार इच्छा नहीं, एक तो परलौकिक इच्छा, एक है लौकिक इच्छा। लौकिक इच्छा है देहदैहिक वस्तु विषय प्राप्ति, देह शरीर में आसक्ति, शरीर आसक्ति के कारण शब्द स्पर्श रूप रस गंध, चक्षु कर्ण नासिका जीवा तक इस, इसके सुखेच्छा, आंख की इच्छा दुनिया भर के रंग तमाशा देखना, कान की इच्छा दुनिया भर के शब्द प्रयोग ये सब सुनना, जीवा की इच्छा नाना प्रकार चटपटी खाना, चर्बचश्च लेच्च पेय खाना, त्वक के विषय है।
इंद्रियों के विषय है स्पर्श सुख आस्वादन करना, ये जो भौतिक विषय, ये इच्छा समाप्ति हो जाती है। लेकिन परलौकिक इच्छा, एक चित विषय की इच्छा, आत्म संबंधी इच्छा, चित विषय, वो है भगवत प्रेम प्राप्ति इच्छा, राधारानी की सेवा प्राप्ति इच्छा, संसार से मुक्त होकर वो प्रेम सान्निध्य प्राप्ति की इच्छा, ये इच्छा ये तो रहनी चाहिए और ये उत्तरोत्तर बढ़ना चाहिए। और जड़ीय इच्छा, ये चिद इच्छा जितना बढ़ता जाएगा, जड़ीय इच्छा उतना ही समाप्त होता जाएगा। ये प्रक्रिया है। चिदेच्छा है रोशनी, जड़ इच्छा है अंधकार। जितना चिदेच्छा, चिदेच्छा माने हमको राधा रानी की भक्ति चाहिए, प्रेम चाहिए, राधा रानी की सेवा चाहिए, राधा रानी की दर्, राधा रानी के दर्शन चाहिए, ये जो इच्छा, ये चिदेच्छा है। ये चिदेच्छा जितना बढ़ता जाएगा, जड़ीय इच्छा, स्त्री पुत्र परिवार, धन जन वित्त वैभव पैसा कौड़ी, हैं, घर मकान दुकान, ये सब भौतिक विषयक जो हमारे आसक्ति, ये ऑटोमेटिक नष्ट हो जाएगा। चिद इच्छा जितना बढ़ता जाएगा, जड़ी इच्छा उतना समाप्त होता जाएगा। ये प्रक्रिया है। तो चिदेच्छा तो अच्छी है, ये तो रहनी चाहिए चिदेच्छा।
<clears throat> चिदिच्छा तो वो तो है। भजन करते करते कभी कभी निराशा जैसी साधक के अंदर इसलिए आ जाती है क्योंकि बहुत समय भजन नियम साधन करते करते जब बीत जाता है, नाम करते करते बीत जाता है और विषय जो है उसको प्रभावित करते रहते हैं समय समय पर, तो साधक में निराशा इसलिए आ जाती है कि क्या मेरे कोई भजन में आग्रह में कमी है, ना भजन में कमी है, ना कहाँ कैसे कमी है, या समय की अपेक्षा है, या किसी महापुरुष की कृपा की अपेक्षा है। वो तरह तरह के उसके मन में ये सब विचार आते हैं। तो क्या मतलब इसका?
वह दवाई अनिच्छाकृत सेवन करने से भी बीमार नष्ट हो जाता है। तो तुलसी पिछले पाप से हरिकथा न सुहाए, जैसे ज्वर का बेग से भूख विदा हो जाए। हाँ। मान लो तीव्र बुखार हो गया, बहुत बुखार, पाँच छह बुखार ऐसे, तो उस समय कोई भी बढ़िया वस्तु खाने के लिए दे दो, वो, वो रुचि नहीं, रुचि नहीं होती है।
रुचि ना होने का कारण क्या है? नहीं, तीव्र बुखार, तुम्हारा बुखार हो गया इसलिए। ऐसा ही हमारे नाम में रुचि नहीं, भजन में रुचि नहीं, ये कारण क्या है? हमारे ये भव व्याधि लगा हुआ है, जिस कारण हमको ये रुचि नहीं होती है, है ना? तो रुचि नहीं होने से भी ये, हरिनाम ये करना चाहिए, भगवत अनुशीलन ये करना चाहिए, ध्यान धारणा उपासना ये उत्तरोत्तर और ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यास करना चाहिए। अच्छा लागे या ना लागे, अग्नि में जान करके हाथ दो या अनजान से हाथ दो, हाथ को तो जलाएगा ही। ऐसा ही भगवत नाम तुम कैसे भी करो, ये तुम्हारा पाप ताप जो भी है, अनिच्छा जो भी है, भव व्याधि सब नष्ट कर देगा, जला के भस्म कर देगा। इसीलिए अच्छा लगने के इंतजार मत करो, अच्छा लगे या ना लगे करते रहो, अखंड नाम और ज्यादा करके करो। अगर मन तुम्हारा भजन में मन बिल्कुल लगता नहीं है, उस स्थिति में क्या करना चाहिए? उस स्थिति में दर्जा बंद करो और ज्यादा करके नाम करो, ज्यादा करके नाम करो। तो देखना धीरे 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 तुम्हारे ये अरुचि हट जाएगी और नाम में स्वतः ही रुचि बनती रहेगी, है ना।
काम करना चाहिए या चलते फिरते कैसे भी नाम?
एक है सासंग भजन, एक है अनासंग भजन। सासंग भजन है आसन में बैठ करके स्नान ध्यान करके तिलक करके पवित्र होकर के आसन में बैठकर ध्यान धारणा चिंतन के साथ नाम में एक तल्लीनता तन्मयता के साथ हरि नाम करना, ये, ये जो अभ्यास है यह सासंग भजन। ये भजन में बहुत जल्दी उसको साधक को प्रगति होती है, साधक बहुत आगे बढ़ जाता है। और अनासंग भजन है, नाम कर रहे हैं, मन कहीं है, हम कहीं हैं, कर रहे हैं, माला ठक कर रहे हैं, दुनिया भर के चिंता भी कर रहे हैं, इसको कहते हैं अनासंग भजन। ये अनासंग भजन में बहुत समय लग जाता है, कई जन्म लग जाता है। इसलिए कोशिश करना चाहिए सासंग भजन, जब भी समय मिले एक आसन में बैठ करके चिंतन के साथ, नाम चिंतन हो या लीला चिंतन हो या प्रभु के रूप चिंतन हो, चिंतन के साथ ही नाम करना बहुत ये उत्तम है। और बिना नाम चिंतन, बिना, बिना भगवत चिंतन ऐसे चलते फिरते जो नाम करते हैं, इसको कहते हैं अनासंग भजन। अनासंग भजन में बहुत समय लग जाता है।
एक बार सुना था कि भजन में इतनी तल्लीनता आ जाती थी आपको जब प्रेम सरोवर में आप विराजते थे तो उस समय नाम की संख्या संख्या करना, नाम कितना हुआ है वो संख्या करना भी हमारे लिए एक, यानी हमारे लिए एक संकट था उस समय।
ऐसा होता जो नाम करते करते जब एक तल्लीनता आ जाती है तो वो मन को हटा करके शंखा खींचना ये भी एक माने कष्टदायक हो जाता है। एक स्थिति है जहाँ मन की एक तल्लीनता, एक तन्मयता आ जाती है, उस स्थिति में शंखा भी खींचना बहुत कष्टदायक हो जाता है। तो उस स्थिति में क्या करना चाहिए? साधक को शंका की तरफ ध्यान नहीं देना चाहिए, बिल्कुल छोड़ दो शंखा खींचना। नाम सिर्फ देख लो, टाइमिंग देख लो, जो हमारे एक घंटा में इतना नाम होता है, एक घंटा में बस ऐसा टारगेट करके आप नाम करो हैं। और एक घंटा हो गया, दो घंटा, जितना समय तुमने नाम किया तदनुसार तुमने एक शंका तुमने खींच लिया। थोड़ा सा कम करके खींचो, ज़्यादा नहीं तो थोड़ा कम कर दो, कोई बात नहीं है। तो ये अच्छा उत्तम प्रक्रिया है। लेकिन वो मन हमारा लग रहा है उधर मन को हटा करके फिर शंखा में लगाना, मेरी दृष्टि से तो ये तो अच्छा नहीं है। शंका ठीक है, शंका अपनी जगह ठीक है, ये तो प्रक्रिया विशेष है। मूल है नाम, नाम में तल्लीनता तन्मयता ये चाहिए। शंका तो एक, एक शंका एक प्रक्रिया विशेष है। भजन में हम आगे बढ़ रहे हैं कि नहीं, भजन में आ, हमारे प्रगति हो रही कि नहीं, इसके लिए एक शंका। इसका मतलब ये नहीं शंका पूर्वक नाम करने से उसका भजन फल ज़्यादा मिलता है और शंका पूर्वक नाम नहीं करने से भजन फल कम मिलता है, बात ऐसा नहीं है। नाम स्वयं सराट संपूर्ण भगवत रसघन विग्रह। नाम कैसे भी ले लो, नाम पूर्ण फल प्रदान करते हैं। माला नहीं है, कुछ नहीं है, लेकिन तुम नाम कर रहे हो, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण कृष्ण। नाम पूर्ण फल दान करेंगे। इसीलिए हमारे महाप्रभु सरल उपासना बताए हैं, उठिते बसिते खाइते शुइते যথা তথা नाम लय, देश काल नियम नहीं सर्वसिद्धि है। उठते बैठते खाते सोते जहां तहां जैसे तैसे मुख में नाम रटते रहो और काम करते रहो, ये सरल उपाय है, है ना। हाँ।
प्राथमिक एक शुरुआत में जिस प्रकार आप किस आपने अपना एक अनुभव बताया था कि शुरू में हम आसन पर बैठने की चेष्टा करते हैं और फिर एक समय ऐसा आता है कि आसन ही हमको खींचता है। आसन आसन बिना हम रह नहीं सकते। आसन की एक पर बैठने की एक रुचि बन जाती है। एक
ऐसा हो आसन सिद्धि आसन सिद्धि करने के लिए कुछ प्रक्रिया होती है। आसन साफ़ सुथरा जगह में स्थापन करना चाहिए। कोई स्पर्श नहीं करेगा आसन। अपवित्र अवस्था में आसन में बैठना नहीं चाहिए। दूषित तो मन लेकर के आसन में बैठना नहीं चाहिए। जितना समय आसन में बैठोगे उतना समय भगवत चिंतन ध्यान धारणा के साथ ही नाम करना। ये आसन शुद्धि और इस तरह से आसन में बैठकर ज़्यादा समय, ज़्यादा से ज़्यादा समय नाम करने से अल्प दिन में ही आसन की एक शक्ति आ जाती है। तो आसन में बैठने से ही तुम्हारा मन को ऑटोमेटिक खींच लेंगे। मन कहीं तुम्हारा लगता नहीं है, कहीं मन में कोई चिंता है, मन में कोई शोक संताप है, मन में कोई चंचलता है, उसको शांत करने में एक महौषधि स्वरूप है यह आसन शुद्धि, आसन। ये अभ्यास करना पड़ता है। दीर्घ समय जाकर के एक आसन में बैठ कर के नाम करने से आसन शुद्धि होती है, आसन सिद्ध हो जाता है, आसन सिद्ध। हाँ, लेकिन उसके पवित्रता रक्षा करनी चाहिए। कोई स्पर्श नहीं करेगा, कोई पाम नहीं धरेगा उसमें, हाँ, दूसरा कोई बैठेगा नहीं। और जब भी भजन करो आसन में बैठ करके करो। इसमें आसन की एक शक्ति हो जाती है। दीर्घ लंबा समय, दीर्घ दिन अगर इस तरह से आसन में बैठ करके भजन करता है तो आसन का एक अलग शक्ति वो स्वयं अनुभव करेगा साधक, स्वयं। चित्त विक्षेप है, मन में शांति नहीं, अशांति है, आसन में बैठ गया, आसन मन को खींच लेगा। हमने देखा है,
आसन छोड़ कर के बाहर धूप में भी नहीं आते हैं तो इसका
देखा है बाहर आने से भजन भी होता नहीं है। इसीलिए हमारे एक प्रवाद है, आसन छोड़ के साधु और दल छोड़ के बंदर, और दुर्दशा होती है। बंदर अपना ग्रुप रहता है, जानते हो ग्रुप, उस ग्रुप के अंदर वो लोग रहता है, ग्रुप के अंदर ग्रुप छोड़ के कहीं अकेला कहीं दूसरे ग्रुप में चला गया ना, उसको जान से मार देगा।
हाँ। तो दल माने अपना ग्रुप, ग्रुप छोड़ के बंदर, बोले दुर्दशा होती है। और आसन छोड़ के, आसन छोड़ करके साधु इधर उधर घूमता है, डोलता है, तो बोलता है उसको भी बहुत दुर्दशा होती है। साधु को चाहिए एक आसन में बैठ करके नाम करने का चेष्टा। साधु माने त्यागी नहीं, गृहस्थ में भी जो रहते हैं उनको भी औचित्य है कि इस तरह से एक आसन स्थापन करके उसमें बैठ करके ध्यान धारणा के साथ मन को लगाने के लिए प्रयत्न करने का चेष्टा करना चाहिए। ये उत्तम उपाय है, उत्तम प्रक्रिया है। तो धीरे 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 वो आसन की शक्ति वो खुद स्वयं अनुभव करता रहेगा।
ढाई घंटे तीन घंटे इस तरह बैठ सकता है और आप जो है दस दस घंटे बैठते हैं, तो इसमें कैसे ये अभ्यास से ही संभव है या कैसे संभव?
अभ्यास है और कुछ नहीं है, अभ्यास है।
आनंद एक प्रेम ही इतना।
ना ना पहले तो अभ्यास लगे, आसन छोड़ के उठने से बार बार तो होगा नहीं, तो अभ्यास करना पड़ेगा। अभ्यास, आनंद लगना ये तो पीछे की बात है, पहले तो अभ्यास करना पड़ेगा। अभ्यास धीरे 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 एक ही आसन पर बैठ करके ज़्यादा से ज़्यादा संख्या लेकर के पहले एक लाख, फिर दो लाख, फिर तीन लाख, जैसे साधक का सामर्थ्य है अभ्यास अनुसार करना, करने का चेष्टा करना चाहिए।
कभी कभी तो देखा है कि आप लघु शंका तक के लिए भी नहीं जाते हैं आसन छोड़ करके, इतने लंबे टाइम आ, आप।
ऐसे ऐसा हमको वेग भी हमको उतना होता नहीं है भगवत इच्छा से। वेग भी हमारे पहले से ही भगवत इच्छा से बहुत कम है इस विषय में। अच्छा ठीक है। जय जय श्री राधे श्याम, निताई गौर हरि बोल। आज।